विभिन मांगो को लेकर सिर्मौर जिला होमगार्ट वेलफियर एस्सूसियेशन ने आज जिला मुख्याले नाहन में बीजे भी प्रदेश अध्यक्ष वसांसद सुरेश कश्यप से मुलाकात की ग्रिहा रक्षकों का कहना है कि उन्हें नियमित रूप से प्रदेश में रोजगार नहीं मिल पाता है जिससे उन्हें अपने परिवार का पालन पोईशन करने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है प्रदेश अध्यक्ष को मांग पत्र सौपा साथ ही ग्रिहा रक्षकों ने मांग की है कि पुलिस विभाग की जरूरत के मुताबिक उन्हें सिर्मोर जिला में विभिन स्थानों पर पुलिस थाना वर चौंकियों में नियुक्त किया जाए इनका यह भी कहना है कि उन्हें पहले स्वास्त विभाग में विभिन स्थानों पर नियुक्त किया गया था मगर पूर्व सरकार के समय में उन्हें वहां से हटाया गया था ऐसे में मौझूदा सरकार दोबारा उनकी नियुक्ती स्वास्त संसानों में भी करे वहीं दूसरी और BJP प्रदेश अध्यक्ष वसांसर सुरेश कश्यप ने कहा कि ग्रिहर रक्षकों से जुड़ी समस्याओं को प्रदेश सरकार के सामने उठाया जाएगा और इनकी हर संभव मदद करने की कोशिश की जाएगी कोविट की बज़े से हमारी सरकार डिस्टर्ब थी इसलिए डियूटी नहीं मिल पाई तो आज हम फिर से सरकार अपने अध्यक्ष मोदेजी के पास आये हैं और हमने दुबारा से जो हमारी नई थाने चोकियों में डिपलेप्लेमेंट होनी थी जो कि कोविट की बज़े से न गत कर आया और यह भी शिक्र अति शिक्र इसे जो हमारी स्वास्ति विवा की ड्यूटियां थी वापस करने की कोशिश करेंगे हमें पूरी उमीद है सरकार से कि जिस परकार सरकार ने दो हजार दो में हमारे लिए रूल एंड एक्ट में संचोधन किया था और एक वोलेंट करेंगे और अच्छा करने की कोशिश करेंगे ताकि हम घुटी जवानों को पूरी साल वर रोजगार मिले हम भी जो है अपने परिवार का भरन पोशन सही से कर सके मैं एक बार आपका होम गार्ट का एक डेपटेशन नहीं हां मेरे कारले में आकर मिला और इनकी मुखे दूटी में लगाया जाए और इसके साथ साथ पूरे साल भर इनको डूटी मिल सके क्योंकि अभी इनका कहना है कि कोविट के समय में तो लगातार हमसे डूटी ली गए लिकिन जैसे अगर कोविट माप्त हो जाएगा तो उसके बाद हमें बीच-बीच में ब्रेक दे दिया डिडवी टिकर हमीरपूर सभी प्रकार के पेंट, हार्डवियर, प्लाइवोड, टिंबल, टाइल्स और मार्बल के लिए संपरक करें